Badaun में शिया समुदाय ने सदियों पुरानी परंपरा के तहत इमाम बारगाह के समीप जंजीर ए मातम जुलूस निकाला, जहां मंगलवार को शिया समुदाय के बुजुर्ग, युवा व बच्चों ने जंजीरी मातम कर खुद को लहूलुहान कर लिया। इस दौरान अंजुमन ब्लेड लगी जंजीर को नंगे बदन पर मार मार कर लहूलुहान हो गए। एक कतार में खड़े होकर या हुसैन या हुसैन सदाओं के साथ चारों तरफ खून के छींटे दिखाई पड़ रहे थे। जंजीर का जुलूस शहादत इमामबाड़ा से शुरू हुआ, जो नगर के सराय मोहल्ला पर जाकर शहादत इमामबाड़ा पर समाप्त हुआ, जहां दोपहर दो बजे मजलिस हुई। मजलिस के बाद इमाम हुसैन की दुलदुल निकाली गई। इसमें तकरीर करते हुए मोहम्मद रजा ने बताया कि नाना के दिन को बचाने के लिए इमाम हुसैन सपरिवार करबला के मैदान में आए तथा अपने लोगों की कुर्बानी पेश की। यहां तक कि छह महीने के बच्चे को भी यजीद लश्कर ने पानी देने की बजाय तीर मारकर शहीद कर दिया। इससे इसका घिनौना चेहरा सबके सामने आ गया और लोग गुमराही से बचे। उन्हीं की याद में मुहर्रम मनाया जाता है।